हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine classes में आपका स्वागत करता हूं। राजस्थान मुख्यमंत्री Anuprati Coaching Yojana को लेकर काफी बड़ी अपडेट सामने आ रही है, जिस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। फॉर्म डेट को लेकर कुछ अपडेट है। इसके अलावा जो भी आपके डाउट हैं जो Anuprati Coaching Yojana से जुड़े हुए हैं, लगातार आपके कॉल आते हैं, मैसेज आते हैं, कमेंट आते हैं, तो जो भी डाउट है सबको क्लियर करने वाला हूं। इसके अलावा अब बच्चे भी पूछने लग गए हैं क्योंकि लगभग सभी ने फॉर्म लगा दिया है, तो अब लगातार आपके यही कॉमेंट आ रहे हैं, सर कितनी क्या कट ऑफ रहेगी, जिस कोचिंग से हमने फॉर्म लगाया है क्या हमारा नंबर आ जाएगा क्या, तो क्या कट ऑफ रहने वाली है, इस वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे। तो पैसेंस बनाकर वीडियो के अंत तक देखते रहें। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। राजस्थान मुख्यमंत्री Anuprati Coaching Yojana 2022 की अगर हम बात करें तो फॉर्म डेट जो है उसको एक्सटेंड कर दिया गया है। 15 अगस्त लास्ट डेट थी, जिसको बढ़ाकर अब जो है 25 अगस्त कर दिया है। तो अभी भी ऐसे विद्यार्थी जो फॉर्म नहीं लगाए हैं, जो चाहते हैं कि निःशुल्क कोचिंग योजना का उनको लाभ मिले, वो तैयारी करना चाहते हैं किसी भी कॉम्पिटिशन एग्जाम की, या इसके अलावा जो है एंट्रेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, आईआईटी जेईई नीट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो आप लोग फॉर्म लगा दीजिए। इस बार फॉर्म विद्यार्थी कम लगा रहे हैं, तो आप लोगों का चांस है कि अगर आप फॉर्म लगाते हैं तो आपकी कितनी परसेंटेज हो, आपका यहाँ पर नंबर आने का चांसेस है। तो बहुत अच्छा मौका है दोस्तों, सरकार की योजना है, जो राजस्थान के फेमस जो इंस्टीट्यूट हैं वहां पर आप कोचिंग कर पाएंगे। विद्यार्थी को Anuprati Coaching Yojana 2022 का लाभ उठाने के लिए राजस्थान का निवासी होना चाहिए। ये वो फैक्ट मैं आपको बता रहा हूं कि किस किस विद्यार्थी को जो है लाभ मिल सकता है। तो राजस्थान का होना चाहिए। इसके अलावा परिवार की जो आय है वो 8 लाख से कम होनी चाहिए। अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग का विद्यार्थी हो। देखो भाई, ये काफी बच्चों के कमेंट आ रहे हैं, सर हम जनरल से हैं, हम फॉर्म नहीं लगा पा रहे, ओबीसी से हैं, लगभग सभी कैटेगरी के लिए फॉर्म है। ऐसे विद्यार्थी जिनके माता पिता राज्य सरकार के कार्मिक रूप से पे मैट्रिक्स लेवल 11, मतलब आपके जो माता पिता हैं वो कर्मचारी हैं, लेकिन पे मैट्रिक्स लेवल 11 तक की उनको जो है सैलरी मिल रही है, तो भी आप लोग फॉर्म लगा सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कौन कौन से कोर्स में यहाँ पर कितनी सीट है। सिविल परीक्षा की बात करें, यानी यहाँ पर यूपीएससी की बात करें 300 सीट है। राजस्थान प्रशासनिक सेवा आरएस की बात करें 750 सीट है। आरपीएससी एसआई की बात करें 1200 सीट है। रीट की बात करें 2250 है। पटवारी कनिष्ठ लिपिक यानी की बात करें 18 सीट है। कांस्टेबल की यहाँ पर 1200 सीट है। आगे बढ़ते हैं, इंजीनियरिंग मेडिकल की बात करें टोटल 6000 सीट है। क्लेट की बात करें 1050, सीए की 150 है, सीएस की 150 है, ठीक है ना। इसके अलावा जो है यहाँ पर सीएमएफएससी की जो है 150 है। टोटल 15000, पहले 10000 थी, अभी इनको बढ़ाकर 15000 कर दिया है। तो इस बार जो है सीट बहुत ज्यादा है, तो आप लोग को यहाँ पर एक सीट मिल सकती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप ऑनलाइन घर पे रहकर पढ़ना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी से पढ़ सकते हैं। अनअकैडमी भारत का नंबर 1 लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जिसपे आप एसएससी, रेलवे, बैंक किसी भी कैटेगरी की तैयारी कर सकते हैं। नए बैच हर वीक में स्टार्ट होते हैं। इसके अलावा प्लस क्लासेस, फ्री क्लासेस आपको मिलती है, इंपॉर्टेंट नोट्स आपको मिलते हैं, PYQ, TEST Series, सारी चीजें आपको मिलती है। तो आप लोग शानदार तैयारी कर सकते हैं। आप मेरा कोड यूज कर सकते हैं यहाँ पर capital G E N U I N E ten, genuine ten, आपको 10% ऑफ हो जाएगा।
प्लस सब्सक्रिप्शन पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कौन कौन से बैच स्टार्ट हो रहे हैं, तो 18 तारीख से यहाँ पर नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं। सिलेक्शन का अगर संकल्प की बात करें तो ये सीजीएल के लिए बैच है, सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ, जीडी, एमटीएस, ये सभी बैच आपके स्टार्ट हो रहे हैं 18 तारीख से। तो इन बैचेस को आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं और साथ ही मेरा रेफरल कोड जरूर यूज करें जिससे कि आपको टेन परसेंट ऑफ हो जाए। मैं लिंक आपको प्रोवाइड करवा दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से क्लिक करके आप लोग सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप मेरा कोड लगा दें capital G E N U Y N E ten, जिससे कि आपको टेन परसेंट ऑफ हो जाएगा। इसमें से आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं दो साल का, एक साल का, छह महीने का, और अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अब आपको बताते हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं। जो आपकी कोचिंग योजना है इसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, तो Aadhaar card, passport size photo, mobile number, शपथ प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, इसके अलावा जाति प्रमाण पत्र। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं तो उसका सर्टिफिकेट आपके पास में होना चाहिए, ठीक है। और प्रवेश परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए जो शैक्षणिक संस्थान है उसमें प्रवेश लेने के लिए प्रमाण पत्र आपको सत्यापित कराना होगा। तो अब हम बात करते हैं कौन कौन से कोर्सेज हैं, कितनी राशि मिलने वाली है, इसकी अवधि क्या रहने वाली है। अगर आप यूपीएससी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको पिचहत्तर हजार रुपए मिलेंगे, ठीक है ना। और इसके लिए आपके पास में बारहवीं में कम से कम सत्तर फीसदी मार्क्स आपके होने चाहिए। यूपीएससी के द्वारा आयोजित जो परीक्षा है उसके लिए यहाँ पर पचास हजार रुपये आपको मिलेंगे। एक साल का यहाँ पर जो है अवधि रहेगा और इसमें बारहवीं में साठ परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए। इसके अलावा अगर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की बात करें, रीट परीक्षा की बात करें तो उसके लिए आपको पंद्रह हजार रुपये, दस हजार रुपये मिलेगा। चार महीने का ड्यूरेशन रहेगा कोचिंग का। इसके अलावा बारहवीं कक्षा में आपके पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। साथ में आरएससीआईटी कोर्स होना चाहिए अगर आप पटवारी कनिष्ठ सहायक के लिए तैयारी कर रहे हैं तो, ठीक है। कांस्टेबल की बात करें तो दस हजार रुपये आपको मिलेंगे, चार माना चार महीने का ड्यूरेशन रहेगा और दसवीं में आपके पचास परसेंट मार्क्स रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा आरपीएससी के लिए आपको पचास हजार रुपये मिलेंगे। इसके अलावा आरएस के लिए आपको यहाँ पर चालीस हजार रुपये मिलेंगे। आरपीएससी की जो आपकी सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड की जो सब इंस्पेक्टर की जो है इसके लिए आपको बीस हजार रुपये मिलेंगे, ठीक है। इंजीनियरिंग मेडिकल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सत्तर हजार रुपये। इसके अलावा मेडिकल की बात करें पचपन हजार रुपये, क्लेट की बात करें तो चालीस हजार रुपये आपको दिए जाएंगे। इसके अलावा अगर एक्स्ट्रा लगते हैं तो वो फिर आप आपके द्वारा दिए जाएंगे, ये सरकार के द्वारा वहन किए जाएंगे। तो ये तो रहे कोर्स और कितनी राशि आपको मिलने वाली है। इसके अलावा काफी बच्चे कमेंट कर रहे हैं सर हमारा नंबर आ जाएगा क्या, लिस्ट कब तक जारी होगी? तो अभी तो फॉर्म चल रहे हैं, लगभग एक दो महीने बाद आपकी जो लिस्ट है वो जारी होगी। अगर सत्तर पचहत्तर फीसदी भी आपके मार्क्स हैं बारहवीं के अंदर तो आपके यहाँ पर जो है नंबर आने के चांसेस हैं। इस बार फॉर्म कम गए और सीट ज़्यादा है। तो सारी डिटेल मैंने आपको बता दी है। इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।